हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है सबके? तो कैसा चल रहा है सब कुछ? तो इससे लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि gate का एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है। मतलब मैंने आप लोगों को बताया था कि आपका पेपर में जाते हुए mindset क्या होना चाहिए और आपको जो पेपर अटेम्प्ट करना है वो किस mindset के साथ अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक जो सबके दिमाग में कॉमन क्वेश्चन आता है कि Gate exam में आप लोगों को तुक्के मार के आने चाहिए या नहीं, ठीक है। तो आज उस बात के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो ना लाइक कर रहे हो, तो अभी जाओ पहले सब्सक्राइब करो, लाइक करो और फिर इस वीडियो को कंटिन्यू करना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। जनरली सबके दिमाग में यही चीज़ आती है जब वे Gate का एग्जाम दे रहे होते हैं कि पेपर में तुक्के मारूं या ना मारूं। तो अभी कुछ लोग बोल रहे होंगे कि कैसी बातें कर रहा है यार, पेपर में थोड़े तुक्के मारने चाहिए, पर ऐसा नहीं है। इसका सही जवाब है कि it depends, depend करता है। देखिए तीन तरीके के लोग होते हैं। एक तो वे जिन्होंने बिल्कुल तैयारी नहीं करी होती, मतलब ये है कि मान लीजिए पैंसठ नंबर है, पैंसठ क्वेश्चन आने हैं, तो पैंसठ क्वेश्चन में से वे बीस या पच्चीस ही ठीक करके आ पाएंगे, उसके ऊपर नहीं करके आ पाएंगे। उन्हें भी ये चीज़ पता है कि वे काम ये नहीं कर पाएंगे। एक तो इस तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं जो आते हैं कि मैं फोर्टी प्लस क्वेश्चन ठीक कर दूंगा सिक्सटी फाइव में से, एक इस कैटेगरी को बंदे होते हैं। एक कैटेगरी होती है जो इन दोनों के बीच में होती है। तो इन तीन बंदों के लिए अलग-अलग तरीका है, इन, इन तीन बंदों की अलग-अलग स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन लोगों की जो जिनकी तैयारी ऐसी है कि मतलब वे बीस पच्चीस क्वेश्चन से ऊपर ठीक नहीं करके आ पाएंगे। तो आप लोगों के लिए मेरी ये सलाह है कि बेझिझक होकर तुक्के मारिए, क्योंकि अगर आपने वैसे भी ठीक कर दिया तो भी आपको कुछ मतलब मिल जाए रैंक, कोई ढंग की रैंक आ जाए, उसके चांसेस बहुत कम है। तो आप लोगों के लिए मेरा सजेशन है कि आप लोग तुक्के मारे आराम से। तुक्के का मतलब ये नहीं है कि आप ब्लाइंडली तुक्के मार रहे हैं कि मतलब क्वेश्चन आया चार ऑप्शन देखे कोई भी एक मार के चल दिए, वो नहीं कह रहा हूँ मैं। तुक्के मारने का मतलब ये है कि आपके पास चार ऑप्शन है, इंटेलिजेंट गेस कीजिए कि यार ये चार ऑप्शन है, इन चार में से कौन सा मुझे ऑप्शन, दो ऑप्शन ऐसे हैं जो मुझे काटने हैं, जो मुझे कट आउट करने हैं, वे दो ऑप्शन कट आउट कीजिए। फिर बचे हुए उन दो में से इंटेलिजेंट गेस कीजिए कि हाँ यार मेरा कौन सा गेस ठीक लग रहा है या उन चारों ऑप्शन में से कौन सा ठीक लग रहा है आपको क्वेश्चन पढ़ने के बाद, ठीक है, मैं वो उसकी बात कर रहा हूँ। तो आप लोग बेझिझक होके इस काम को कीजिए, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। अब आता हूँ मैं उन लोगों पे जो फोर्टी प्लस क्वेश्चन करके आने वाले हैं। देखिए आप लोगों ने अच्छी तैयारी कर रखी है, फोर्टी प्लस क्वेश्चन आप करके आ रहे हैं, बस क्वेश्चन पेपर आया, आपने सारा पेपर सोल्व किया, आपको दिखाई दे रहा है कि आपके फोर्टी प्लस क्वेश्चन आप लोगों ने कर दिए हैं और आप श्योर श्योर कंफर्म है कि यार ये तो मेरे ठीक है। तो आप लोगों के लिए मेरे पास एक ये सजेशन है कि आप तुक्का कम मारें, कोशिश कीजिए कि आप कोई भी अपना गेस जो है, जो इंटेलिजेंट गेस की बात कर रहा हूँ, वो कम करें, क्योंकि आप ऑलरेडी अच्छे खासे मार्जिन पे अमाउंट पे बैठे हुए हैं। उस टाइम अगर आपका कोई भी तुक्का गलत होता है तो आपको वो चीज़ दिक्कत देगी, आपकी रैंक पे इफेक्ट कर देगी। तो ये जैसे ये मेरा केस था, मैं आपको अपनी कंडीशन बताता हूँ मेरे साथ क्या हुआ था। मैंने पेपर अटेम्प्ट किया, मेरा पेपर अच्छा खासा अटेम्प्ट हो गया था। मैं बीच में अपने करीब करीब नौ क्वेश्चन में मैंने अपने तुक्के मारे थे, मतलब ये जो इंटेलिजेंट की गेस की बात कर रहा हूँ, मैंने नौ क्वेश्चन में किए थे। लेकिन फिर क्या हुआ कि जब मैं आप लोगों को पहले भी कि मेरा बीस मिनट पहले ही पेपर खत्म हो गया था, तो उस बीस मिनट में ये देख रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं। तो मैंने क्या किया, मैंने पाँच हटा दिए थे और चार रखे रहने दिए थे कि ये पाँच हटा देता हूँ, मुझे उसमें कंफ्यूजन शॉर्ट शॉर्ट नहीं था मैं, तो मैंने उन्हें पाँच हटा दिए थे, चार को फिर भी रखे रहने दिया था मैंने कि देखी जाएगी जो भी होगा। हुआ ये मेरे साथ कि जो मैंने पांचों हटाए थे वे पांचों सही थे, और जो मैंने चार लगे रहने दिए थे वे चारों मेरे गलत हो गए थे। तो उसकी वजह से मेरी रैंक पे इफेक्ट पड़ा था। मेरी थ्री एट्टी एट रैंक थी, लेकिन मुझे जो चार थे वे खाली चार क्वेश्चन गलत नहीं थे, वे नेगेटिव भी तो देके जाते हैं। तो वे जो नेगेटिव देके गए थे उनके चक्कर में मेरी रैंक थ्री एट्टी एट हो गई थी, वरना क्या पता मेरी रैंक थोड़ी और अच्छी हो सकती थी। तो मैं वही अपने अपने एक्सपीरियंस से सलाह दे रहा हूँ कि अगर आप लोगों को दिख रहा है तो कोशिश कीजिएगा कि आप तुक्के ना मारें। अब हमारे पास कैटेगरी बचती है बीच वाली। आप लोगों के लिए एक मेरा ऑप्शन ये है कि देख लीजिए आप लोगों को क्या ठीक लगता है, क्योंकि ये कैटेगरी ऐसी है जिसका कुछ नहीं पता। अगर आप मतलब आपने ठीक ठाक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रखे हैं, अगर आपके तुक्के सही हो जाते हैं तो आपकी रैंक अच्छी आ सकती है, और अगर आप उनके क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो आपकी रैंक बेकार हो सकती है। तो ये बची हुई जो बीच वाली कैटेगरी है ना, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। तो इसमें मैं आप लोगों को ये बोलूँगा कि देखिए, आपको चाहिए मेन पंद्रह सौ तक रैंक, अगर आपको अच्छा कॉलेज चाहिए पंद्रह सौ तक रैंक अगर आपकी आ गई तो आपके अच्छा कॉलेज मिल जाएगा जहाँ से आपको अच्छा प्लेसमेंट और अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी। तो आप देखिए कि आपने जो अटेम्प्ट किया है वो किस लेवल का अटेम्प्ट किया है। मतलब कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर आपको दिख रहा है कि आपने तीस तीस पैंतीस क्वेश्चन आपके ठीक हो चुके हैं, आपको पता है तीस पैंतीस क्वेश्चन का मतलब है अगर आपके पचपन छप्पन मार्क्स भी आ गए, और आप जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, जनरल कैटेगरी में है तो आपके चांसेस कम है कि आपको कोई ढंग का कॉलेज मिल जाएगा, चांसेस कम हो जाते हैं इस चीज़ के। तो उस कंडीशन में मैं आपको सलाह दूंगा कि कुछ क्वेश्चन जो आपको लगते हैं कि हाँ यार ये फिर भी हो सकता है, शॉर्ट शॉर्ट नहीं है, लेकिन फिर भी आप इंटेलिजेंट गेस कुछ क्वेश्चन में मार के आ सकते हैं, क्योंकि अगर मैं ठीक हो गए, आपका इंटेलिजेंट गेस ठीक हो गया तो आपकी रैंक ऊपर हो जाएगी, आपको एक अच्छा कॉलेज मिल जाएगा बहुत आराम से, ठीक है। और अगर आपका वो गलत हो गया तो आपको तो पहले भी कोई खास कॉलेज मिलने नहीं वाला था, मतलब मिल सकता था, चांसेस हैं, लेकिन ये भी चांसेस है कि शायद ना मिले, तो उस चीज़ को देख लीजिएगा। यही मेरी सलाह। जिनके अच्छे मतलब क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गए हैं, ये तो तुक्के बिल्कुल भी मत मारिए। जो जिनके मतलब लगता है कि हाँ यार थर्टी क्वेश्चन के करीब मैं कर पाऊँ, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ही सही कर पाऊंगा, उसके ऊपर मेरे सही नहीं हो रहे हैं पेपर में। आप पेपर किया, आपने देखा कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ही आप क्वेश्चन सही कर पाए, आप बेझिझक होकर तुक्के मारिए। और जो बीच वाली कैटेगरी है, आपको जो भी करना है बहुत सोच समझ के करना है, क्योंकि आप मेन डिपेंड ऐसा होता है, बहुत बार ऐसा होता है कि पचास नंबर पे भी ना पंद्रह सौ के करीब रैंक आ जाते हैं, तो आपको एनआईटी इलाहाबाद मिल जाता है, और एनआईटी इलाहाबाद भी बहुत अच्छा कॉलेज है, तो वो डिपेंड करता है। तो उस कंडीशन में आप देख लीजिएगा आपको क्या चीज़ ठीक लग रही है, मतलब आपको अटेम्प्ट, आपको तुक्के मारने हैं या नहीं मारने हैं। मत तो बस यहीं पे मैं अपनी वीडियो आउट करता हूँ। और जो भी पुरानी वीडियोज़ हैं, जो भी पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, gate का पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, उन सब के, और पेपर से एक दिन पहले क्या करना है, उन सब की वीडियो मैं बना चुका हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाइए उन लोगों, उन वीडियोज़ को भी देखिए, उन वीडियोज़ को चेकआउट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, ऑल द बेस्ट।